ms word को हमने पूरा कंप्लीट सीख लिया है। आज से हम लोग जो है MS excel सीखना स्टार्ट कर रहे हैं। अगर आपको जो है MS excel के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानकारी है, यानी कि आप excel के बारे में ज़ीरो नॉलेज रखते हैं, कुछ भी नहीं जानते हैं, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं जितने भी मैं excel के वीडियो बनाने वाला हूं, अगर आप जो है उन वीडियो को पूरा ध्यान से देखते हो तो यकीन मानिए excel तो आप सीख ही जाओगे, साथ में आप excel में एक्सपर्ट भी बन जाओगे। और ये जो चीज़ें मैं आप सभी को excel में सिखाऊंगा वो बिल्कुल बेसिक से सिखाऊंगा, बिल्कुल शुरुआत से सिखाऊंगा, एडवांस लेवल तक आपको लेके जाऊंगा और इस तरीके से आपको MS excel सिखाऊंगा कि आपको हर चीज़ें समझ में आएगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग MS excel बिल्कुल शुरू से जो है सीखना स्टार्ट कर रहे हैं और ये पहला वीडियो है, यानी पार्ट वन है। इसी तरीके से और भी excel पे पार्ट आने वाले हैं। अगर आप जो है इन पार्ट को देख लेते हो तो यकीन मानिए आप पूरा excel सीख जाओगे। excel में सबसे पहले हमें क्या सीखना चाहिए ये हमें ज़रूर पता होना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि excel में सबसे पहले हमें ये सब ज़रूर सीखना चाहिए। कुछ हमें excel में आए या ना आए, लेकिन कुछ चीज़ें excel में ऐसी होती हैं जो हमको ज़रूर पता होनी चाहिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। MS excel सीखने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं MS excel क्या है। MS excel का पूरा नाम microsoft excel है। MS excel को माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसे शॉर्ट में जो है excel भी कहा जाता है। यह एक पावरफुल स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जिसमें हम लोग बहुत सारे काम कर सकते हैं, जैसे कैलकुलेशन संबंधित कोई भी काम हो आप MS excel में कर सकते हो, कोई भी क्लास की मार्कशीट डिजाइन करना हो वो भी कर सकते हो, कोई भी बिलिंग तैयार करना हो, कोई भी सैलरी स्लिप बनानी हो, कोई भी आईडी कार्ड बनाना हो, किसी भी तरह का आईडी कार्ड हो आप यहाँ पर आसानी से बना सकते हैं। साथ ही साथ किसी भी तरह का डाटा एंट्री का काम है ना, वो भी आप MS excel में बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। इन सभी काम के अलावा और भी बहुत सारे काम जो है आप MS excel में बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको ये क्लियर हो गया होगा कि MS excel क्या है। अगर ये क्लियर हो गया है तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब आप ज़रूर करिए। सबसे पहले हमें जो है MS excel को अपने कंप्यूटर में चालू करना होगा। तो excel को चालू करने के कई सारे तरीके हैं, उसमें से मैं कुछ तरीके आपको बताता हूँ। सबसे पहला तरीका ये है कि आप जो है स्टार्ट बटन पे क्लिक करिए। यहाँ पर जो है आपको सर्च करना है excel.
excel जैसे ही आप लिख करके सर्च करोगे ये excel की एप्लीकेशन आ जाएगी। आप जो है इस पर क्लिक करके इसको जो है ओपन कर सकते हो। दूसरा तरीका ये है कि आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करिए, यहाँ पर ऑल ऐप्स पे जाइए, यहाँ पर आपको जो है excel की एप्लीकेशन मिल जाएगी। आप इस पर भी क्लिक करके इसे ओपन कर सकते हो। तीसरा तरीका यह है कि आप इस पर क्लिक करिए और यहाँ पर जो भी आप प्रोग्राम को यहाँ पर पिन किए रहोगे, यहाँ पर आपको microsoft excel भी मिल जाएगा। आप इस पर बस क्लिक करिए, excel चालू हो जाएगा। तीसरा तरीका यह है कि आप राइट बटन क्लिक कीजिए अपने डेस्कटॉप पे और यहाँ पर न्यू पे जाइए और यहाँ पर जो है आप देखोगे microsoft excel का वर्कशीट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिए। इस तरीके से एक शॉर्टकट बन जाएगा। आप इस पर डबल क्लिक करिए, excel चालू हो जाएगा। अगला तरीका ये है कि आपको जो है विंडोज के साथ आर बटन दबाना है और ये जो रन कमांड खुलती है इसके अंदर आपको टाइप करना है excel. excel की स्पेलिंग बिल्कुल भी गलत नहीं होनी चाहिए, MS excel नहीं लिखना है, सिर्फ excel ही लिखना है। ये स्पेलिंग आप देख लीजिए। excel लिखने के बाद आप इसे ओके करिए, excel खुल जाएगा। तो इन तरीकों से जो है आप MS excel को चालू कर सकते हैं। अब बात करते हैं MS excel के परिचय के बारे में कि किस पोजीशन को क्या बोला जाता है। तो आपको सबसे ऊपर की साइड में ये मिल जाता है ऑफिस बटन। ये जो है बिल्कुल ms word में जो बटन्स हैं उनसे जो है मिलते जुलते हैं। तो ms word का अगर आपने वीडियो देखा होगा तो इन सभी बटन्स के बारे में आपको जानकारी ज़रूर पता होगी, लेकिन यहाँ पर भी मैं आपको इन सभी के बारे में बता देता हूँ। इस पर क्लिक करके आप एक नया डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपने MS excel में ला सकते हैं। इस पर क्लिक करके अगर पहले से आपने कोई MS excel में फ़ाइल को बना करके सेव किया है तो उसे ओपन कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपनी MS excel की फ़ाइल को सेव कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपनी MS excel की फ़ाइल को किसी दूसरे फॉर्मेट पे या फिर किसी दूसरी जगह पर दूसरे नाम से सेव कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपने MS excel की फ़ाइल को प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंट प्रीव्यू भी देख सकते हैं। इसके बाद इस पर क्लिक करके आप जो है अपने MS excel की फ़ाइल को प्रिपेयर कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके आप अपनी MS excel की फ़ाइल को डायरेक्ट यहीं से जो है सेंड कर सकते हैं, ईमेल या फिर फैक्स। इस पर क्लिक करके डायरेक्ट जो है आप अपनी MS excel की फ़ाइल को जो है पब्लिश कर सकते हैं, कोई ब्लॉग वगैरह आपने अगर बनाया होगा तो। और ये जो लास्ट बटन है इस पर क्लिक करके आप जो है MS excel को क्लोज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से हमारा ये जो है ऑफिस बटन ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसी के बगल में यहाँ पर देखिए कुछ शॉर्टकट बटन दिए गए हैं, इसको जो है क्विक एक्सेस टूल बार बोला जाता है। यहाँ पर तीन बटन पहले से डिफ़ॉल्ट रूप से सेव हैं, जिसमें पहला है सेव, दूसरा है अंडो, तीसरा है रीडो। यहाँ पर आप चाहो तो और भी बटन ऐड कर सकते हो। इस पर क्लिक करना है, यहाँ से जो भी बटन आप इसके अंदर ऐड करना चाहते हो उस पर क्लिक करिए। देखोगे यहाँ पर बटन ऐड हो चुका है।
इसके बाद दोबारा से आप इस पर क्लिक करिए, कोई दूसरा बटन ऐड करना चाहते हो तो ऐड हो जाएगा। इसके बाद आप इस पर दोबारा से क्लिक करके यहाँ पर जो है कोई बटन हटाना चाहते हो तो बस उस पर क्लिक कर दीजिए, वो बटन यहाँ से हट जाएगा। क्विक एक्सेस टूल बार से हम कोई भी काम जल्दी से यहाँ पर कर सकते हैं, इसीलिए टूल दिया होता है। और इसी के बगल में ये जो व्हाइट कलर की पट्टी दिख रही है जिसमें microsoft excel लिखा हुआ है, इसको जो है टाइटल बार बोला जाता है। और इसी के राइट साइड में यहाँ पर एक मिनिमाइज का बटन है, आप इस पर क्लिक कर दोगे तो MS excel मिनिमाइज होकर के आपके टास्क बार पर आ जाएगा और आप इस पर क्लिक करके दोबारा से इसे ओपन कर सकते हो। यहाँ पर एक बटन मिलेगा रीस्टोर का, आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपकी excel जो है छोटे इस तरीके से छोटे फाइल में आ जाएगा। और आप चाहो तो इस पर क्लिक करके इसे जो है दोबारा से बड़ा कर सकते हो, दोबारा से क्लिक करके छोटा कर सकते हो। इसी के बगल में एक बटन है क्लोज का, इस पर अगर आप जो है क्लिक कर देते हो तो MS excel आपका पूरा बंद हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि इस विंडो को और छोटा करना तो आप इस तरीके से कॉर्नर पर लेके जाइए और माउस का लेफ्ट बटन दबा करके excel की ये जो फाइल खुली हुई है इसको जो है और भी छोटा बड़ा यहाँ से आप जो है कर सकते हो, जितना बड़ा छोटा चाहिए जितना बड़ा चाहिए। अगर आप जो है इसको छोटा कर देते हो कुछ इस तरीके से और इसको उठा करके यहाँ पर लाना चाहते हो तो आप जो है ये जो टाइटल बार है इसी पर आपको माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके रखना है और इस तरीके से ड्रैग करके यहाँ पर ला करके छोड़ देना है। तो इस तरीके से आप जो है MS excel की फ़ाइल को इधर उधर भी लेके जा सकते हो। यहाँ पर करते हैं इसको बड़ा। अब बात करते हैं हमारा ये ऊपर का साइड का कंप्लीट हो चुका है। इसी के ठीक नीचे ये जो स्काई ब्लू की पट्टी दिख रही है इसको जो है रिबन बोला जाता है। रिबन में ही ये जो बटन दिए गए हैं इनको टैब बोला जाता है या फिर मेनू बार बोला जाता है। प्रत्येक मेनू बार में अलग अलग भाग में अलग अलग बटन्स दिए गए हैं जो कि हम लोग इनके बारे में अभी सीखेंगे। रिबन के ठीक नीचे ही देख सकते हो यहाँ पर ये एक पट्टी है, इसको जो है फार्मूला बार बोला जाता है। इस पर आप लेके जाओगे माउस तो यहाँ पर दिखाई देगा फार्मूला बार लिखा हुआ है। इसी के जो पहले है ये नेम बॉक्स है। नेम बॉक्स में हम जिस भी सेल में काम करेंगे उसका नाम दिखाई देता है। और फार्मूला बार में जो है हम कोई भी excel में फार्मूला लगाएंगे तो उसका यहाँ पर फार्मूला दिखाई देगा। और इस फार्मूले को आप जो है फार्मूला बार ये जो है उसको थोड़ा सा नीचे बड़ा भी कर सकते हो। यहाँ पर देखिए एक बटन है, इस पर क्लिक करोगे तो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। ये तब हमारे काम में आता है जब हम बड़े से बड़ा फार्मूला इस्तेमाल करते हैं। तो इसको करते हैं छोटा। इसी के ठीक नीचे देखो बुक वन करके आ रहा है और ये जो दिख रही है बुक वन इसको जो है शीट्स बोला जाता है। आप इसे स्प्रेड शीट भी बोल सकते हो। इसमें जो है देखिए ए बी सी डी इस तरीके से दिए गए हैं। ए बी सी डी ये जो दिया गया है ये इसको जो है कॉलम बोला जाता है। और ये जो one two three four five इस तरीके से दिया गया है ये रो है, ठीक है। वन टू थ्री फाइव ये रो है और A B C D E F G ये जो है कॉलम है। देखिए कॉलम और रो जहाँ पर एक दूसरे को काटते हैं और ये जो बॉक्स बनता है इसको सेल बोला जाता है। कॉलम और रो के कटान बिंदु को जहाँ पर ये बॉक्स, जहाँ पर वो लोग एक दूसरे को काटती हैं, उसके बाद ये जो बॉक्स बनता है इसको सेल बोला जाता है। ये आपको ध्यान देना है। तो यहाँ से ये भी क्लियर हो गया कि सेल किसे बोलते हैं। तो देखिए सेल जब हमारे कॉलम और रो जहाँ पर एक दूसरे को काटते हैं और वो जो बॉक्स बनता है उसको सेल बोला जाता है। और जहाँ पर भी आप क्लिक करोगे कुछ इस तरीके से ब्लैक ब्लैक आग करके आ रहा है, तो ये एक्टिव सेल है, यानी कि जब हम लोग जो है काम करेंगे तो इसी सेल में काम करेंगे, ठीक है। अगर मैं कुछ टाइपिंग करूँगा तो इसी सेल में होगा, क्योंकि यही जो है एक्टिव सेल है। जिस भी सेल में हमें काम करना होगा सबसे पहले उसको क्लिक करना होगा, यानी इसको सेलेक्ट करना होगा। excel में रो की संख्या और कॉलम की संख्या ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि excel में कई बार जो है इस पर क्वेश्चन बन चुके हैं। देखिए सबसे पहले तो हम लोग जो है यहाँ पर देखिए फर्स्ट वाले रो में है, और अगर हम लास्ट रो में जाना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ आपको जो है डाउन एरो बटन दबाना है, तो आप डायरेक्ट जो है सीधा लास्ट वाली रो में चले जाओगे। और यहाँ पर देख सकते हो दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो है यहाँ पर, ये आपको ध्यान देना है। फिर से कंट्रोल के साथ अप वाला एरो बटन दबाना है, ऊपर वाला, तो आप पहले वाले जो है रो में आ जाओगे। इसी तरीके से आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपके excel वर्कशीट में जो है कितने कॉलम है। ये पता करने के लिए आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद देखोगे नेम बॉक्स में जो है सभी दिखा रहा है दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर आर का मतलब रो है और सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी कॉलम है, सी का मतलब कॉलम है। आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है। देखिए दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर आर का मतलब रो, सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी सी का मतलब कॉलम। ये अगर आप जो है लास्ट कॉलम में जाना चाहते हो तो कंट्रोल के साथ राइट वाला एरो बटन दबाइए तो आप लास्ट कॉलम में यहाँ पर आ जाओगे। अगर फर्स्ट कॉलम में जाना चाहते हो तो आप जो है कंट्रोल के साथ लेफ़्ट वाला एरो बटन दबाइए तो आप जो है फर्स्ट कॉलम में यहाँ पर आ जाओगे। तो यहाँ से कॉलम, रो, सेल, कितने कॉलम कितने रो, ये सब पूरा क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इस सीट में आपको तीन डिफ़ॉल्ट सीट मिलती हैं। पहली सीट हमारी ये एक्टिव सीट कहलाती है, यानी इस पे, इस सीट पे हम लोग काम कर रहे हैं और ये डी एक्टिव सीट है टू और थ्री। excel में डिफ़ॉल्ट जो है तीन सीट होती है, ये 2007 वर्जन मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर आप जो है इसके ऊपर का वर्जन जैसे 16, 19, 21 इस्तेमाल करते हो तो उसमें एक ही सीट करके आता है, लेकिन 2007 में जो है तीन सीट डिफ़ॉल्ट आती है। आप बारी बारी से इन पर क्लिक करके सभी सीट पर काम कर सकते हो। अगर आपको जो है इससे ज़्यादा सीट बढ़ाने की ज़रूरत है तो यहाँ पर आपको एक बटन मिल जाता है इंसर्ट वर्क सीट का, तो आप इस पर क्लिक कर दोगे तो एक नई सीट इंसर्ट हो जाएगी। फिर दोबारा से इस पर क्लिक करिए, इस तरीके से सीट बढ़ती चली जाएंगी। सीट बढ़ाना तो हमने सीख लिया है। अगर मान लीजिए कोई सीट हमको डिलीट करनी है तो इसके लिए हम जो है किसी सीट, जो भी सीट हमको डिलीट करनी है उसको सेलेक्ट करेंगे, उस पर राइट बटन क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको मिलेगा डिलीट, इस पर क्लिक करके डिलीट कर दीजिए। बारी बारी से जितनी भी सीट को आप डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर सकते हैं। मान लीजिए किसी सीट का आपको जो है नाम बदलना है तो आप उस पर क्लिक करिए, उस पर राइट बटन क्लिक करिए, उस पर जो है रीनेम पे क्लिक करिए और ये यहाँ पर जो है जो भी सीट का आप नाम रखना चाहते हैं वो यहाँ पर जो है टाइप कर दीजिए, ठीक है। इस तरीके से वो सीट का नाम चेंज हो जाएगा। अभी देख सकते हो सीट वन जो है हमारी GULAB GURU नाम से हो चुकी है। अगर आप यहाँ पर जो है इंसर्ट वर्कशीट पर थोड़ा देर माउस छोड़ देते हो तो देखो यहाँ पर एक शॉर्टकट बता रहा है शिफ्ट के साथ एफ इलेवन। जी हाँ, अगर आप जो है शॉर्टकट की मदद से जो है सीट नई इंसर्ट करना चाहते हो तो आपको बस कीबोर्ड से शिफ्ट के साथ एफ इलेवन दबाना है। जितनी बार आप दबाओगे उतनी नई सीट आ जाएंगी। बस आपको ये ध्यान देना है कि जब आप शॉर्टकट से शीट इंसर्ट करोगे तो वो आगे की साइड में ऐड होती है। देखिए आठ नौ दस करके ये आगे की साइड में हो रही है, लेकिन अगर आप इस पर क्लिक करके इंसर्ट करोगे तो ये पीछे की साइड में, मतलब इस साइड में इंसर्ट होती है। तो इस तरीके से आप शॉर्टकट से भी जो है सीट इंसर्ट करा सकते हो। तो इस तरीके से आपने सीट इंसर्ट करना, सीट को डिलीट करना, सीट का नाम चेंज करना, ये सब सीख लिया होगा। देखिए इसी पट्टी में राइट साइड में एक यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक बटन है, इसको बोला जाता है स्क्रॉल बार। देखिए ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार है और यहाँ पर देखिए ये एक वर्टिकल स्क्रॉल बार है। ये तब हमारे काम में आता है जब हम सीट में ज़्यादा काम कर रहे हैं तो स्क्रॉल करने के काम में आता है ऊपर से नीचे जाने में। इसी तरीके से अगर हमको जो है इस साइड में जाना है, मतलब इस साइड में राइट साइड में, तो हम जो है हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार का इस्तेमाल करेंगे। अगर ऊपर नीचे जाना है तो हम जो है वर्टिकल स्क्रॉल बार का इस्तेमाल करते हैं। और नीचे की साइड में इस ये जो स्क्रॉल बार है इसी के ठीक नीचे जो है आपको ये जो पट्टी दिखाई दे रही है जिसमें रेडी लिखा हुआ है, इसको जो है स्टेटस बार बोला जाता है, जिसमें यहाँ पर जो है लेआउट पैनल मिलता है आपको, जैसे नॉर्मल पेज लेआउट और पेज ब्रेक व्यू रिव्यूअर। तो ये लेआउट पैनल है और इसी के बगल में जो है जूम करने का ऑप्शन मिलता है, जिस पर आप जो है माइनस पे क्लिक करके सीट को जूम आउट कर सकते हो और प्लस पे क्लिक करके आप जो है जूम इन कर सकते हो। तो जूम इन पे क्लिक करके हम जो है excel की वर्कशीट को इस तरीके से जूम करके कोई भी काम कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर हमको excel में काम करना है तो पहले हमें वो सेल सेलेक्ट करने होते हैं जिसमें हमको काम करना होता है। जब हम एक बार माउस से अपने सेल को सेलेक्ट कर लेते हैं तो हम उसमें जो है कुछ भी डाटा टाइप कर देते हैं। डाटा टाइप करने के बाद कुछ भी जो भी आप इसमें नाम लिख रहे हो, कुछ अंक लिख रहे हो, लिखने के बाद अगर आपको जो है इस सेल से दूसरी सेल में जाना है तो आप जो माउस आपके कीबोर्ड में जो up down left right arrow button होते हैं उनकी हेल्प ली जाती है। अगर आप राइट साइड में जाना चाहते हो तो आप राइट एरो को दबाइए, आप राइट साइड में जाओगे। अगर आप लेफ़्ट साइड में जाना चाहते हो तो लेफ़्ट एरो को दबाइए, लेफ़्ट साइड में जाओगे। अगर आप डाउन मतलब नीचे जाना चाहते हो तो डाउन एरो को दबाइए और ऊपर जाना चाहते हो तो अप एरो को दबा सकते हो। यही काम आप जो है इंटर बटन से भी कर सकते हो। अगर आप नीचे जाना चाहते हो तो इंटर बटन दबाइए नीचे की साइड में, लेकिन अगर आप जो है राइट साइड में जाना चाहते हो तो आपको टैब बटन दबाना है तो आप राइट साइड में जाओगे। अगर आप पीछे जाना चाहते हो तो आपको शिफ्ट के साथ टैब बटन दबाना है तो आप पीछे आ जाओगे। यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हो कि जब मैंने इस सेल को सेलेक्ट किया है तो ये डी सिक्स में है, तो यहाँ पर भी देखिए नेम बॉक्स में भी दिखा रहा है डी सिक्स, यानी डी वाला हमारा कॉलम है और सिक्स हमारी रो है।
इसी तरीके से अगर आप जिस भी कॉलम रो पर क्लिक करोगे वो नेम बॉक्स में यहाँ पर वो चीज़ नेम उसका पूरा दिखाई देगा कि ये कौन सा कॉलम है और कौन सी रो है। excel एक बहुत ही समझदार सॉफ्टवेयर है, बस आपको excel को जो है कुछ भी हिंट देना होता है और वो आराम से समझ जाता है कि क्या करना होता है। जैसे कि मैं जो है इस सेल में क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं एक टाइप करता हूँ, इसके बाद डाउन एरो से नीचे आता हूँ, यहाँ पर मैं टू टाइप करता हूँ, फिर मैं क्या करता हूँ इन दोनों सेलेक्ट सेल को जो है सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के लिए आपको जो है पहली सेल में क्लिक करना है, माउस का लेफ्ट बटन दबाना है, दोनों को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है ड्रैग करके, ठीक है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर देखोगे यहाँ पर एक नोड बना हुआ है, इस पर लेके जाओगे तो आपका जो माउस पॉइंटर है कुछ इस तरीके से प्लस जैसा बन जाएगा। अब आपको माउस का लेफ्ट बटन दबाना है, इस तरीके से ड्रैग करके लेके आना है। excel अब आप समझ चुका है कि आपको क्या टाइप करना था। तो देखिए यहाँ पर इसके बीच की जितनी भी गैपिंग है उसके हिसाब से excel ने यहाँ पर हमको डाटा दे दिया है। यानी सिर्फ हमने excel को ये हिंट दिया था कि एक के बाद दो आना चाहिए और excel समझ गया है कि हमको क्या लाना है, वो इस तरीके से डाटा लेकर के आके आपको दे देगा। इसी तरीके से अगर आप टू टाइप करते हो, नीचे की साइड में आने के बाद फोर टाइप कर देते हो तो excel आप समझ गया है कि दो का गैप रखना है। तो आप इस तरीके से जो है दोनों को सेलेक्ट कर लीजिए, माउस का लेफ्ट बटन दबा के यहाँ पर ला करके कुछ इस तरीके से ड्रैग कर दीजिए। तो excel देखो भली भांति पूरा प्रॉपर तरीके से एकदम सही सही दो का टेबल यानी दो का पहाड़ा यहाँ पर रख चुका है। इसी तरीके से अगर आप जो है कितने का भी गैप देना चाहो, जैसे मैं यहाँ पर सात सॉरी चार लिख देता हूँ, इसके बाद नीचे आने के बाद मैं जो है यहाँ पर आठ लिख देता हूँ। तो अब excel समझ चुका है कि चार का गैप देना है। यहाँ पर आने के बाद जो है हम नीचे की साइड में आएंगे तो यहाँ पर देखिए चार का भी टेबल तैयार हो चुका है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें हम लोग excel में करने वाले हैं, लेकिन ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया है और मैंने सोचा है कि excel की जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा वो छोटे-छोटे बनाऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, क्योंकि वीडियो जब बड़ा हो जाता है तो देखने में भी मज़ा नहीं आता है और एडिटिंग करने में भी बहुत ज़्यादा समय जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो में मैंने आपको excel के पूरे परिचय के बारे में बता दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि excel में हम लोग काम कैसे करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पे अगर पहली बार हो, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो यार, क्योंकि हमारे चैनल पर कंप्यूटर रिलेटेड ढेर सारे वीडियोस दिए जाते हैं। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।